आज हम बात करने वाले हैं आंगनवाड़ी रिक्रूटमेंट 2024, यानी कि आंगनवाड़ी की जो भर्ती निकली है उसके बारे में पूरी जानकारी हम आपको बताने वाले हैं। पहले ये समझ लीजिए, गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश की आंगनवाड़ी की वैकेंसी है। इसके बारे में पूरी प्रोसेस हम आपको बताने वाले हैं, किस प्रकार से आपका फॉर्म भरे जाएंगे, कहाँ से भरे जाएंगे और उसकी प्रोसेस से क्या रहेगी, कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट से ये पोस्ट निकली, ये वो आपके सामने यहाँ पर डिस्प्ले है। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं आप, लखनऊ हुआ या बस्ती, रामपुर, सरस्वती, हरस रस, इनमें से कोई सा भी आपका डिस्ट्रिक्ट है तो उस डिस्ट्रिक्ट में आप भर सकते हैं। तो यहाँ पर आप बात करते हैं रजिस्टर्ड वाले ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करते हैं यहाँ पर दोस्तों आपको सारी बेसिक डिटेल आपको फिल करनी रहेगी। जैसे आपका फर्स्ट नेम हो गया, फादर का नेम हो गया, डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, इसके बाद मोबाइल नंबर कौन सा है, पासवर्ड कौन सा रखना चाहेंगे। अगर आईडी पासवर्ड आपको जैसे बनाना रहता है तो उसमें जब लॉगिन करते हैं ज़रूरत पड़ेगी उस टाइम पर, ठीक है। आधार कार्ड नंबर आपको डाल देना है, जीमेल आईडी डाल देना है। यहाँ पर आपका कैप्चा कोड डालने के बाद इसे आगे बढ़ाएंगे तो किस प्रकार से होगा पूरी प्रोसेस समझते हैं। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों, यहाँ पर सक्सेस वाला ऑप्शन आ चुका है, यानी कि आपने सफलतापूर्वक पंजीयन कर लिया है, ठीक है। ओके करेंगे। इसके बाद में आपका मोबाइल नंबर यहाँ पर आपको इंटर कर देना है, पासवर्ड यहाँ पर इंटर कर देना है, वापस से कैप्चा कोड डालेंगे और लॉगिन कर लेंगे। अभी यहाँ पर आपका जो जनपद का नाम है उसे आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। जो भी आपका जनपद लगता है उसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में यहाँ पर आपका परियोजना कौन सी लगती है उस परियोजना के अनुसार आपके सिटी को आपको चॉइस कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो परियोजना है उसे आपको ले लेना है। जैसे हमने यहाँ पर ये परियोजना सेलेक्ट कर ली। गांव का नाम, यानी कि गांव आपका ग्रामीण क्षेत्र में है या फिर शहरी क्षेत्र में है, इनमें से दोनों से में आप कौन से में आते हो। अगर ग्रामीण क्षेत्र में आते हो तो यहाँ डालेंगे। वार्ड नंबर कौन सा है, अगर कुछ है तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर आपका जो भी नव वार्ड लगता है उसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में यहाँ पर देखेंगे न्याय पंचायत का नाम, जो भी पंचायत आपकी लगती है उसे आपको यहाँ पर डाल देना। यहाँ पर देखेंगे रिक्त आंगनवाड़ी केंद्र का नाम, तो जो भी आपका आंगनवाड़ी केंद्र आता है जहाँ पर आपकी वैकेंसी खुली है, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे इन सभी में अलग अलग अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर बहुत सारी जगह वैकेंसी नहीं है, तो यहाँ नो वैकेंसीज आपके सामने दिखेगा, ठीक है। तो जिसमें वैकेंसी है वही खुलेगा, ध्यान रखिएगा। यहाँ जैसे परियोजना के ऊपर क्लिक करते हैं तो इनमें से जैसे अलग अलग कुछ जगह ऐसी जहाँ पर आपका वैकेंसी ही नहीं है, ठीक है, तो उसमें आपको सेलेक्ट कर लेना है कहाँ कहाँ पर आपको वैकेंसी मिलेगी, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आवेदिका का नाम श्रीमती या फिर कुमारी, शादी अगर हो गई है तो श्रीमती, अगर शादी नहीं हुई है तो कुमारी, ठीक है। यहाँ पर हिंदी में नाम लिखना है, यहाँ पर आपको अंग्रेजी में आपका नाम जो भी है उसे आपको यहाँ पर डाल देना है। फादर का नाम जो भी है उसे आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, वो भी इंग्लिश में करना है, ठीक है।
अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपके माता का नाम आपको यहाँ पर लिख देना है, टाइप कर देना है, ठीक है। जो भी आपका नाम हो माता का वो आपको यहाँ पर नाम लिख देना है। अगर शादी हुई है तो फिर पति का नाम भी आपको लिखना पड़ेगा, तो यहाँ पर आपको शादी हुई तो पति का नाम लिख देंगे। जन्म तारीख आपकी क्या है उसे आपको यहाँ पर डाल देना है। यहाँ पर आपको देखना है 1 जनवरी 2024 को आवेदिका की आयु कैलकुलेट होकर के 33 साल हो चुकी है, यानी कि जो हमने जो डाली है डेट, डेट ऑफ बर्थ आपकी डाली है उसके अनुसार यहाँ पर कैलकुलेट हो जाएगा। यहाँ पर अगला ऑल ऑप्शन के ऊपर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी पूरी जानकारी नेक्स्ट स्टेप में खुल जाएगी। तो आप यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना आप कौन सी जाति से बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पर अन्य पिछड़ा वर्ग में हैं, एस टी एस सी में हैं या फिर आप जनरल में हैं, तो यहाँ पर हमने जनरल सेलेक्ट किया। अब यहाँ पर आप देखेंगे इनमें से कुछ हैं क्या, कृपया विकल्प चुनें। वर्तमान की स्थिति में विधवा, तलाकशुदा या परित्यक्ता, तो इनमें से कुछ नहीं है तो अन्य वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर निवास प्रमाण पत्र आपका जो भी है, मूल निवासी प्रमाण पत्र, उसका नंबर दे सकते हैं, यानी कि आपको यहाँ पर नंबर डाल देना है। और यहाँ पर आपका जो कब आपका जारी किया गया है प्रमाण पत्र, उसका यहाँ पर वो डाल देंगे। फिर इसके बाद जाति प्रमाण पत्र, वैसे जनरल वालों को जनरल जाति प्रमाण पत्र नहीं लगता है तो उसे आपको छोड़ देना है। आय प्रमाण पत्र अगर आपके पास है तो उसका भी पूरी डिटेल फिल करनी होगी। यहाँ पर देखेंगे कि आपका बीपीएल कार्ड श्रेणी में आते हो या नहीं, तो इसे अगर आते हो तो यस करेंगे और नहीं आते हैं तो इसे नो करके आगे बढ़ा देंगे। हम यहाँ से आगे बढ़ेंगे। अब दोस्तों शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अंग्रेजी के अंकों में ही भरें, यानी कि हिंदी आपको यहाँ पर टाइप नहीं करना है। यहाँ पर स्कूल की जानकारी भरनी तो विद्यालय का नाम हो गया, बोर्ड कौन सा है, उत्तीर्ण वर्ष, इसके बाद पूर्णांक, प्राप्तांक कितने नंबर, आपका परसेंटेज कितनी है। यहाँ पर देखेंगे हाई स्कूल की मार्कशीट और हाई स्कूल का प्रमाण पत्र दोनों ही आपको अपलोड कर देना है, ठीक है। इसके बाद में यहाँ से अगले वाले ऑप्शन के ऊपर जाएंगे। अब यहाँ पर देखेंगे कि आपकी जो मार्कशीट और सर्टिफिकेट दोनों जो अपलोड करने वाले हैं वो किस प्रकार से होगा। तो तीन यहाँ पर देखेंगे पैंतीस के बी तक आप इसे अपलोड कर सकते हैं, जेपीजी, पीएनजी इनमें से कोई से भी फॉर्मेट में कर सकते हैं। तो हमें जेपीजी में ही इसे अपलोड करना होगा। अब दोस्तों हमने टेंथ और ट्वेल्थ दोनों ही चीज़ों को हमने अपलोड भी कर दिया है, दोनों की डिटेल भी हमने यहाँ पर फिल कर दिया है। अब यहाँ पर करना क्या रहेगा, अगला ये वाला ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखेंगे आपके जो फोटो है तो 20 के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और सिग्नेचर भी आपका 20 के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो हम इसे अपलोड करके देखते हैं कैसे होगा अपलोड। यह मैं आपको पूरी प्रोसेस लाइव ही दिखा रहा हूँ। यहाँ पर देखेंगे फ़ोटो भी आ गया है। इसके बाद में इसी प्रकार से आपको सिग्नेचर ले लेना है, ठीक है। ये कंप्लीट होने के बाद में यहाँ पर आपको अगला वाला ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पर लिखा है मैं घोषणा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी ध्यानपूर्वक मैंने पढ़ लिया है, कोई फर्जी डॉक्यूमेंट नहीं है ये वो। इसे कंप्लीट होने के बाद हम इसे अगले वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे।
यहाँ पर देखेंगे कि आपके सामने जो आपने फॉर्म भरा है बाल विकास परियोजना के अंतर्गत जो जो भी आपकी पूरा फॉर्म की प्रोसेस है वो आपके सामने आ चुकी है। अब यहाँ से इसको आगे बढ़ा देना है, तो हम यहाँ से अगला वाला ऑप्शन को इसे यहाँ से क्लिक करेंगे। फॉर्म भरने के बाद में किसी भी प्रकार का उसमें कोई करेक्शन नहीं होगा। अभी आपको कोई दिक्कत हो तो इस वाले प्रिंट आउट को लेकर के एक बार अच्छे से चेक कर लेंगे और यहाँ पर कंफर्म करेंगे। कंफर्म करने के बाद में आपका जो प्रोसेस है वो नेक्स्ट प्रोसेस यहाँ पर सक्सेसफुली ओटीपी सेंड हो जाएगा। यहाँ पर देखेंगे ओटीपी आपको सेंड करना है, कैप्चा कोड डालना है और आगे बढ़ जाना है। यहाँ पर हम क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद आपका जो फॉर्म है उसके प्रिंट आउट आपके सामने डिस्प्ले होने लगेगी। तो दोस्तों इसी प्रकार की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद आप सभी का वीडियो देखने के लिए। आपका दिन शुभ रहे।